मुझफर नगर की फाश्ट्रेक कोट ने 13 साल पुराने मामले में शुक्रवार को मेरेट सरदना के पूरविधायक संगीस सोम समेत चार लोग उपर आरोप तै कर दिया है वर्द 2009 में लोग सुबा चुनाओ के दोरान सिविल लाइन थाने में संगीस सोम सहित कई के खिलाब धक्का मुक्की मार पीट समेत अन्य धाराओं में मुकतमत दर्च किया गया था कोट ने अगली सुनवाई 6 जुलाइक निर्धारित किये आपको बता दे मालवी चौक पर इन्होंने जहाम लगाया था वर्द 2009 में हुए लोग सुबा चुनाओ में पूर विधाय संगीस सोम ने मुझफर नगल लोग सबा सीट से चुनाओ लड़ा था उस समय उन्होंने समाजवादी पार्टी से चुनाओ लड़ा था नामांकन के दोरान संगीस सोम और समर्थकों में मालवी चौक पर जमकर हाता पाई हुई थी इस दोरान पुलिस से धक्का मुक्की मार पीट भी हुई थी इस सम्बत में सिविल लाइन थाने में संगीस सोम और उनके निजी गाड़ वीरेंपाल जगपाल के खिलाव मुकदमा दर्ज किया गया था मामले की सुनवा इफास्ट रैक कोट सिविल जज सीनियर डिवीजन मैंग जैसवाल के कोट में चल रहा है शुक्रवार को भाजपा नेता संगीस सोम और अन आरोपियों को कोट में पेश किया गया वरिश अधिवक्ता अनिल जिंदल ने बताया है कि शुक्रवार को कोट ने सभी पार आरोप तै कर दिया है बिरु रिपोर्ट आई पिएन